बच्चों, अब तक के अध्यायों में हमने देखा कि किस प्रकार किसी वस्तु की मांग उस वस्तु की कीमत को और किसी वस्तु की कीमत उस वस्तु की मांग को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है। हमने देखा कि कैसे जब बाजार में किसी वस्तु की कीमत बढ़ती है तो उस वस्तु की मांग घटने लगती है और जैसे-जैसे उस वस्तु की कीमत घटती है तो उस वस्तु की मांग बढ़ जाती है। ये सारी चीज़ें हमने देखी कि वस्तु की कीमत बढ़ने पर मांग घटी, कीमत बढ़ने पर मांग कम हुई, लेकिन कितनी कम हुई मांग या कितनी बढ़ गई मांग, कितने प्रतिशत कम हुई या कितने प्रतिशत बढ़ी, इसके बारे में अभी तक हमने कोई अध्ययन नहीं किया। तो इस अध्याय में हम मांग की कीमत लोच के साथ ये देखेंगे कि जब किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन होता है तो उस वस्तु की मांग में किस अनुपात में परिवर्तन होता है। अगर हम देखें तो कीमत और मांग में विपरीत संबंध होता है, यानी कि कीमत बढ़ी तो मांग कम हुई या कीमत कम हुई तो मांग बढ़ गई। इस पूरे सिद्धांत को अगर हम केन क्रॉस की परिभाषा के अनुसार देखें तो देखते हैं केन क्रॉस कहते हैं कि अगर हम इनकी परिभाषा को समझते हैं तो हम देखते हैं कि मूल्य में परिवर्तन के फलस्वरूप इन्होंने मात्रा में परिवर्तन को बताया है। मतलब इन्होंने कहा है कि किसी वस्तु की मात्रा में परिवर्तन केवल उसी दशा में होता है जब उस वस्तु के मूल्य में कोई परिवर्तन होता है। ऐसे ही अगर हम रॉबिन्सन की परिभाषा देखें, रॉबिन्सन की परिभाषा में भी यही कहा गया है कि कीमत में थोड़े से परिवर्तन के कारण मांगी गई मात्रा में भी थोड़ा बहुत परिवर्तन संभव है और होना भी चाहिए। तो इन पूरी परिभाषाओं का अगर हम अध्ययन करते हैं तो हम देखते हैं कि दोनों ही अर्थशास्त्रियों ने माना है कि मांग में जो परिवर्तन होता है, यानी मांग में जो कमी या वृद्धि होती है, वो कहीं ना कहीं वस्तु की कीमत से ही पूरी तरीके से प्रभावित होती है, चाहे वो प्रतिशत में वृद्धि हो, अनुपातिक रूप से हो, किसी भी तरह से वृद्धि हो, लेकिन उसका सीधा संबंध कीमत से ही होता है।
तो यहाँ हम मांग की लोच को अगर देखते हैं, मांग की लोच के प्रकार को अगर हम देखते हैं तो पहला जो प्रकार है वो कहता है मांग की कीमत लोच। मांग की लोच के प्रकार में पहला प्रकार मांग की कीमत लोच का है, जिसमें हम देखते हैं कि मांग की कीमत लोच जो है उसे हम एक फॉर्मूले से, यानी कि वस्तु की मांगी गई मात्रा में अनुपातिक परिवर्तन बटे वस्तु की कीमत में अनुपातिक परिवर्तन से हम इसे निकाल सकते हैं। इसे हम कुछ श्रेणियों के आधार पर कैलकुलेट करते हैं। अगर हम इन श्रेणियों की बात करें तो सबसे पहली श्रेणी जो आती है वो आती है पूर्णतः लोचदार मांग, पूरी तरीके से जो फ्लेक्सिबल होती है। किस किस प्रकार से वो लोचदार होती है और कैसे परिवर्तित होती है, इसको समझने के लिए हमने पूर्णतः लोचदार मांग को भी पांच श्रेणियों में बांटा है। सबसे पहली श्रेणी इसकी है पूर्णतः लोचदार मांग की कि इसमें कीमत में कोई परिवर्तन ना हो तो भी मांग में बहुत भारी मात्रा में परिवर्तन हो जाता है। आइए इसे हम एक ग्राफ के द्वारा और अच्छे से समझेंगे।
मान लीजिए किसी वस्तु की कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, लेकिन फिर भी उसकी मांग में 10 प्रतिशत की वृद्धि या 10 प्रतिशत की कमी हो गई। तो यहाँ पर हम मांग मान लेते हैं कि मांग की लोच अनंत है। एक उदाहरण से हम इसको और अच्छे से समझते हैं कि अगर किसी वस्तु की कीमत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ और वस्तु की मांग फिर भी बढ़ती गई। इस सारणी के आधार पर हम देख रहे हैं कि वस्तु की कीमत चार अवस्थाओं में समान है, यानी कि 15, 15, 15 और 15 रुपए है, लेकिन वस्तु की कीमत बढ़ रही है। पहले पांच रुपए थी, फिर दस रुपए हुई, फिर पंद्रह रुपए हुई और फिर बीस रुपए हो गई। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वस्तु की कीमत समान रहने पर भी वस्तु की मांग में वृद्धि हो रही है। अगर इस सारणी को हम ग्राफ के अनुसार देखें तो कुछ इस तरह का ग्राफ बनेगा। यहाँ ओ एक्स अक्ष पर वस्तु की मांग और ओ वाई अक्ष पर वस्तु की कीमत को दर्शाया गया है। यहाँ पर हम सारणी के अनुसार देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए थी तो वस्तु की मांग पांच इकाई थी। जब वस्तु की कीमत पंद्रह रुपए ही रही फिर भी वस्तु की मांग दस इकाई हो गई। वस्तु की मांग फिर भी पंद्रह रुपए थी और तीसरे स्टेप में भी वस्तु की मांग बढ़कर पंद्रह रुपए हो गई, यानी दस से बढ़कर पंद्रह रुपए हो गई।
चौथी दशा में भी वस्तु की कीमत समान थी, यानी कि पंद्रह रुपए ही थी, लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं कि वस्तु की मांग जो है वो बढ़कर पंद्रह इकाई की हो गई। तो यहाँ पर हमको जो रेखा डी डी प्राप्त होती है वो रेखा बताती है कि किस तरह से कभी-कभी बाजार में वस्तु की कीमत में कोई परिवर्तन न होने पर भी वस्तु की मांग में या तो कमी हो सकती है या वृद्धि हो सकती है।
तो हमने देखा कि किस प्रकार पूर्णतया लोचदार मांग में कीमत में कोई परिवर्तन अगर नहीं भी हुआ तो भी उसकी मांग में भारी परिवर्तन हो सकता है। दूसरी बात अगर हम करें तो हम देखते हैं कि अधिक लोचदार मांग, अधिक लोचदार मांग के बारे में हम देखते हैं कि मांगी गई मात्रा में परिवर्तन कीमत में परिवर्तन की तुलना में अधिक होता है। यानी कि कीमत में परिवर्तन अगर कमी या वृद्धि 10 से 15 प्रतिशत की होती है तो मांगी गई मात्रा में परिवर्तन जो होता है वो 20 से 25 प्रतिशत का हो सकता है और दोनों हो सकता है, कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है। तो आइए इसको हम एक ग्राफ के द्वारा और एक सारणी के द्वारा और अच्छे से समझेंगे।
अधिक लोचदार मांग के लिए हम देखते हैं कि कीमत में परिवर्तन की तुलना में मांग में अधिक दर से परिवर्तन होता है। यानी कि यदि किसी वस्तु की कीमत में 10 प्रतिशत की कमी होती है तो भी उसकी मांग में 20 प्रतिशत की वृद्धि हो सकती है। इसे यदि हम एक उदाहरण के तौर पर समझें तो हम देखेंगे कि एक सारणी के अनुसार जब बाजार में वस्तु की कीमत दस रुपए थी तो वस्तु की मांग पाँच इकाई थी और जब बाजार में वस्तु की कीमत नौ रुपए हुई, यानी कि दस प्रतिशत घट गई, तो बाजार में वस्तु की कीमत छह इकाई की हो गई। इस सारणी को अगर हम एक ग्राफ द्वारा प्रस्तुत करते हैं तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स पर हम वस्तु की मांग को प्रदर्शित करते हैं और रेखा ओ वाई पर हम वस्तु की कीमत को प्रदर्शित करते हैं। जब वस्तु का मूल्य दस रुपए था, रेखा ओ वाई पर हम देखते हैं जब वस्तु का मूल्य दस रुपए था, इस दस रुपए को हम P बिंदु से प्रदर्शित कर रहे हैं। इस दशा में वस्तु की मांग पांच इकाई थी और जब वस्तु की कीमत नौ रुपए हो गई, जिसे हम P1 से प्रदर्शित कर रहे हैं, तो उस दशा में वस्तु की मांग छह इकाई की हो गई। इस तरह से हम देखते हैं कि वस्तु की कीमत में 10 प्रतिशत की कमी आने पर भी उसकी मांग में 20 प्रतिशत तक की वृद्धि आ गई। इसे हम रेखा डी डी के द्वारा प्रस्तुत करेंगे, जिसे अधिक लोचदार मांग कह सकते हैं।
इस पूरे रेखा चित्र में हम देख रहे हैं कि जब वस्तु की कीमत ओ पी प्रति इकाई है, तब वस्तु की मांग ओ क्यू है। लेकिन जब वस्तु की कीमत घटकर ओ पी वन हो जाती है तो वस्तु की मांग बढ़कर ओ क्यू वन हो जाती है। इस प्रकार वस्तु की कीमत में पी पी वन के बराबर कमी आने से भी वस्तु की मांग क्यू क्यू वन के बराबर हो जाती है। इस पूरे रेखा चित्र से हमको ये समझ में आता है कि मांग में परिवर्तन क्यू क्यू वन की दूरी वस्तु की कीमत में परिवर्तन यानी पी पी वन की दूरी से अधिक है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार अधिक लोचदार मांग में कीमत का परिवर्तन उस वस्तु की मांग पर पड़ता है। अब हम देखेंगे इसकी तीसरी श्रेणी यानी कि लोचदार मांग। लोचदार मांग में हम देखते हैं कि मांग में परिवर्तन ठीक कीमत में परिवर्तन के अनुपात में ही होता है। यानी किसी वस्तु की कीमत अगर 25 प्रतिशत बढ़ गई तो उसकी मांग भी 25 प्रतिशत बढ़ेगी या घट भी सकती है। अगर किसी वस्तु की कीमत 10 प्रतिशत घट गई तो उस वस्तु की मांग 10 प्रतिशत ही बढ़ेगी या घटेगी, जो भी उसका व्यवहारिक नियम होगा उसके अनुसार वो बढ़ेगी या घटेगी। आइए इस पूरे नियम को हम एक ग्राफ द्वारा और एक सारणी द्वारा और अधिक अच्छे से समझते हैं।
लोचदार मांग के अंतर्गत किसी वस्तु की कीमत में जो वृद्धि होती है, लगभग उतनी ही वृद्धि वस्तु की मांग में भी हो सकती है। मान लीजिए किसी वस्तु की कीमत में 25 प्रतिशत की वृद्धि होने पर वस्तु की मांग में 25 प्रतिशत की कमी हो जाती है। इस तरह की मांग को हम लोचदार मांग कहते हैं। इसे अगर हम एक उदाहरण के अनुसार समझें तो सबसे पहले हम एक सारणी बनाएँगे। इस सारणी के अनुसार जब बाज़ार में वस्तु की कीमत दस रुपए थी तो उसकी मांग दस इकाई थी और जब वस्तु की कीमत ग्यारह रुपए हो गई तो उसकी मांग नौ इकाई हो गई। यानी कि हम देख रहे हैं कि जितने प्रतिशत की वृद्धि उस वस्तु की कीमत में हुई है, उतने ही प्रतिशत की कमी उस वस्तु के मांग में हुई है। कीमत में भी एक प्रतिशत एक वृद्धि हुई है और मांग में एक कमी हुई है। इसे जब हम एक ग्राफ के आधार पर देखेंगे तो हम देखते हैं कि रेखा ओ एक्स पर हमने वस्तु की मांग को लिया हुआ है और रेखा ओ वाई पर हमने वस्तु की कीमत को लिया हुआ है। यहाँ पर इस सारणी के अनुसार हम देखते हैं कि जब वस्तु की कीमत दस रुपए थी तो उस वस्तु की मांग दस इकाई की थी और जब वस्तु की कीमत ग्यारह रुपए हो गई, जिसे हम P1 बिंदु से प्रदर्शित करते हैं, तब वस्तु की मांग नौ इकाई की थी। इस प्रकार अगर हम देखें तो डी डी वक्र एक ऐसा वक्र है जो ये बताता है कि वस्तु की मांग लोच इकाई के बराबर है।
तो आपने देखा कि किस प्रकार लोचदार मांग में कीमत का प्रभाव उस वस्तु की मांग पर पड़ता है। अब आइए इसकी चौथी श्रेणी की बात करें, यानी कि बेलोचदार मांग। बेलोचदार मांग में सीधा सा नियम है कि मांग में परिवर्तन कीमत की तुलना में कम होता है। यानी अगर किसी वस्तु की कीमत अगर 10 प्रतिशत बढ़ती है या 10 प्रतिशत घट जाती है तो उस वस्तु की जो मांग होती है उसकी अपेक्षा वो कम अनुपात में घटती या बढ़ती है। इसे और अधिक अच्छे से समझने के लिए आइए एक ग्राफ और सारणी को देखते हैं।
मान लीजिए वस्तु की कीमत में 25 प्रतिशत वृद्धि होने पर वस्तु की मांग में केवल 5 प्रतिशत की कमी आती है। उदाहरण के लिए वस्तु की कीमत में 20 प्रतिशत की वृद्धि होने पर मांग में 10 प्रतिशत की कमी हो जाती है। इसे अगर हम एक सारणी से देखें तो हम देखेंगे कि जब वस्तु की कीमत 10 रुपए थी तो उसकी मांग 10 इकाई की थी, लेकिन जब वस्तु की कीमत 12 रुपए हो गई तो उसकी मांग घटकर 9 इकाई की हो गई। यानी कि कीमत में 20 प्रतिशत की वृद्धि हुई और मांग में 10 प्रतिशत की कमी हुई। इस सारणी के आधार पर हम देखते हैं कि ग्राफ किस तरह से बनेगा। रेखा ओ एक्स पर हमने वस्तु की मांग की मात्रा ली हुई है और रेखा ओ वाई पर हमने वस्तु की कीमत ली हुई है। जब वस्तु की कीमत दस रुपए थी तो वस्तु की मांग दस इकाई की थी। इसके आधार पर हमें बिंदु P मतलब कि वस्तु की कीमत दस रुपए को हमने बिंदु P से प्रदर्शित किया है। उसी प्रकार जब वस्तु की कीमत बढ़कर बारह रुपए हो गई, जिसे हमने बिंदु P1 से प्रदर्शित किया है, तो उस दशा में वस्तु की मांग घटकर 9 इकाई हो गई। इस आधार पर हमें एक वक्र डी डी प्राप्त होता है जो कि बेलोचदार मांग का वक्र है।
अगर हम इसके क्षेत्रफल में देखें तो हम देखते हैं कि एक क्षेत्रफल हमें बताता है कि कीमत में 20 प्रतिशत की वृद्धि हुई है और दूसरा क्षेत्रफल हमें बताता है कि मांग में 10 प्रतिशत की कमी हुई है। इसी तरह इस रेखा चित्र से यह भी स्पष्ट होता है कि जब वस्तु की कीमत प्रति इकाई OP है, तब वस्तु की मांग OQ के बराबर है। लेकिन जब वस्तु की कीमत बढ़कर OP1 हो जाती है तो वस्तु की मांग घटकर OQ1 हो जाती है। इस प्रकार कीमत में P P1 के बराबर वृद्धि होने पर मांग में Q Q1 के बराबर कमी हो जाती है। इस पूरे ग्राफ से स्पष्ट है कि कीमत में परिवर्तन यानी P P1 की तुलना में मांग में परिवर्तन यानी Q Q1 की दूरी कम है। यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पर मांग बेलोचदार है।